जय शनिदेव।
जय श्री
आपकी आंखें भी मुझे पहचान में आ रही है, मस्तक भी। क्या नाम है
मधुबाला।
बहन जी? सही बताना, manu bhaiya ji के यहाँ आप क्यों आए?
यहाँ का काफी नाम सुना था, इसीलिए आए हैं। पहले करौली सरकार गए थे तो वहाँ कुछ आराम नहीं लगा।
हम्म हम्म
जब करौली सरकार से यहाँ फर्स्ट टाइम आए थे तो बहुत ज़्यादा दर्द था, और यहाँ हम कई बार आए हैं तो सेवेंटी परसेंट फर्क है।
हम्म सेवेंटी परसेंट फर्क।
हाँ जी, सेवेंटी परसेंट।
अभी आपको लगता है कि मुझे आना चाहिए? लगता है ना कि आना चाहिए।
हाँ, अभी लगता है आना चाहिए। हाँ जी,
जब सेवेंटी परसेंट फर्क लगा है तो मुझे हंड्रेड परसेंट भी लगेगा।
आना चाहिए, लगेगा।
और ये भी आपको पता चल गया कि निगेटिविटी ऐसे छू करने से निकलती नहीं है, वो केवल बहकाया बहकाया जाता है ना।
नहीं जा जाता है। हाँ जी,
मेरे ऐसे फ्री में गेट खोले जाते हैं ना खड़े होके, ठीक है ना।
हाँ जी।
एक बदमाश लगा हुआ है, गधा लगा हुआ है, उसको पता नहीं है निगेटिविटी क्या होती है, प्रेत बाधा क्या होती है, पितृदोष क्या होता है, और वो सारे लोगों के पितरों को सेकंडों में कहाँ भेजता है?
वो कौन सा शिवलोक, शिवलोक पे।
शिवलोक में भेजता है, खड़ा होके गेंडा हाथ खोल के।
हाँ।
ठीक है, आप तो पहचान में आएंगे ही उसके। आप बताइए मुझे,
हमने तो कोई दिक्कत थोड़ी होता है। ये बाहर करने बोल रहा है, हम तो वहां बोले थे ये बात, मैं यार क्यों
आप तो पहचान में आएंगे ही उसके। नहीं, अब आप लोगों को ये बताएंगे कि आप वहां से आए हैं। मैंने वहां से आए हुए लोगों की बहुत सारे ठीक हुए लोगों की वीडियो बनाई है, ना कि बिना ठीक हुए की। अब आपको ये भी पता चल गया कि ठीक कैसे होता है आदमी। आदमी को आना पड़ता है, उसके सर पे हाथ रख के manu bhaiya जप करते हैं, तभी ठीक हो पाता है आदमी, तभी मूल में से क्रिया घटती है। ऐसे बिना जप के मौखिक कहने से कि इसका ये गायब हो जाए, इसका ये गायब हो जाए, कभी भी कोई क्रिया घटती नहीं है।
नहीं कर
इसलिए वहां के लोग सभी परेशान हैं, बीमार हैं, और तीन रुपए की क्रिया कम से कम हजारों आदमियों ने करा दी। वो आदमी पांच लाख लोगों के चालीस हजार रुपए के हिसाब से खा गया।
जी।
ठीक है, मतलब टोटल मिला के अट्ठारह सौ करोड़ रुपया वो ऐसे ही खा गया लोगों के, बिना किसी स्लिप के, बिना किसी पर्ची के। ये सबसे बड़ी आध्यात्मिक लूट है इस वर्ल्ड की, पूरे वर्ल्ड की। ठीक है, इसके अलावा वो रेस्टोरेंट से, होटल से एक ईंट बेच के यंत्र के द्वारा, और क्या कहते हैं बारह सौ रुपए रात के रोक के, अठारह से बारह सौ से तीन हजार रुपए तक, और लोगों को चाय तक बेच के पता नहीं क्या क्या खा गया।
बारह सौ रुपए का बारह सौ का
ठीक है ना, यंत्र में भी खा गया और मुंह दिखाई में भी वो डेढ़ सौ करोड़ रुपया खा गया मुंह दिखाई मुंह दिखाई के।
ईंट भी पाँच सौ रुपए की है,
ऐसा आदमी दुनिया में ऐसी दुल्हन कहीं नहीं मिलेगी, काली दुल्हन, मोटी दुल्हन, जो एक हाँ जो डेढ़ सौ करोड़ रुपया केवल मुंह दिख मुंह दिखाने के लोगों से खा जाए।
इक्कीस सौ की तो पर्ची है,
आपने देखा क्या सब्ज बाग दिखाया जाता है, लोग खींचे चले जाते हैं, जाके पैसा दे के आते हैं, और कुछ आपको क्या कहा था?
कुछ नहीं है। सुमोन सक हमको ये बोले थे, हम जब इनको पहली बार उन्होंने देखा, सात हवन तक तो देखा ही नहीं, सात हवन पे जब इन्होंने देखा तो मैं बोला भाई ये वो, वो बोले कि भाई जो भी था हमने सब काट दिया।
हाँ।
थोड़ी देर पीछे मैं बोला भैया अगर सारा चीज काट दी तो ये तो ऐसी की ऐसी ही है, जैसे थी ऐसी ही है। वो कह रहा है अगर ज्यादा वो करा ना तो और छोड़ दूं, ये मर जाएगी यहाँ पे, मैं मर जाएगी, उठा के ले जाएंगे, कोई बहुत बड़ी कहानी ना है।
हम्म हम्म छोड़ दूं जब साले तू निकाल ही नहीं पा रहा है, काले घंटे छोड़ेगा कहां से?
मैं हाँ, मैं मर जाएगी ना।
बोला था अगर हाँ भैया करौली गए थे हम भी, तो हमें भी यही बोला था अगर निकाल देंगे ना तो ये
आप भी करौली से आए?
तो ये मर जाएगी।
मर जाएगी इसके लिए।
ये बात बाकी सबको बोलता है, जब फिर तू करेगा क्या?
हाँ वो ईंट देता है लास्ट में, एक ईंट देता है रखने के लिए कि इसको ईंट को ऊपर रखना और इसको मतलब तो हाथ
अरे वो
आपने टोटल कितना पैसा खर्च किया?
भैया हम तीन बार गए हैं,
तीन बार गए। मेरे पास तो एक इंग्लैंड से लेडी का फोन आया था, वो भी दो ढाई लाख रुपए दे चुकी है, बर्बाद कर दिया इसने लोगों को।
तीन बार गए हैं। और बस रहने का किराया लेते हैं, पंद्रह सौ रुपये का कमरा देते हैं, पंद्रह सौ रुपये कमरा, छः हजार रुपये कमरा, और खाने पीने का कुछ नहीं, बस अपना बैठो। बस वो माता की वो एक वो तो टोकरी दे देते हैं कि वहाँ पर चढ़ना है, वहाँ चढ़े रहो, वो टोकरियाँ दे देते हैं।
माता है वो तो उसके गुरु की रखेल है साले की। माता कहाँ बैठा रखी है? तो गुरु की रखेल बैठा रखी है, एक तरफ गुरु बैठा रखा है, एक तरफ अपनी रखेल बैठी है, एक तरफ अपने आप बैठा है गंदा।
मैं तो उनको बोला,
और वो भी चार चार हजार की वो देते हैं, किट देते हैं।
मैं तो
वो तो हरामियों के खानदान में से है बहन जी, तेरे को पता है उसकी दादी मुसलमानों के साथ भाग गई, तो चक्कर तो पहले से ही चल रहा होगा।
भैया हम भी तीन किट करी थी, की नहीं, हमने भी तीन किट करी, उसको बाद की नहीं भैया, और कहाँ तक करते हम, हमारी इतनी हिम्मत ही नहीं थी करने की।
मैंने तो बोल दिया था भैया, मैंने तो भैया उनको पहले दिन ही बोल दी थी ये बात, मैं इसको ठीक कर दे
कुछ थोड़ा बहुत भी लाभ हुआ आपको?
अरे भैया कुछ नहीं हुआ,
जब ही तो मानेंगे।
होता है वहां कुछ भी लाभ
कुछ भी नहीं हुआ भैया, कोई लाभ नहीं हुआ।
ना हो सकता है। हाँ जी,
मैंने तो उनको पहले दिन बोल दिया था ये बात, भाई मर गई तो उठा के ले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं हमने, लेकिन ठीक कर दे, तुझे कोई दिक्कत नहीं है।
तेरे पे कोई जोर नहीं है। आपको कोई पर्ची दी तीन हवन की?
नहीं भैया
आपको कोई पर्ची दी सात हवन की?
नहीं कोई नहीं,
कोई पर्ची नहीं
अच्छा, पर्ची क्यों नहीं मांगते हैं लोग वहां जाके? ऐसा क्या डर है?
वहां कुछ कोई बोलता ही नहीं पर्ची की, तो वो डब्बे दे दे वो उठा के ले आए बस।
भैया, जानकारी नहीं है कि पर्ची लेनी है कि नहीं लेनी, वाली खाली हवन की वो दे देते
ये नहीं बोलते कि भाई हमने इतने पैसे दिए हैं, पर्ची क्यों नहीं देते आप?
और इसमें लॉकेट होता है पहनने वाला,
पर पर्ची नहीं।
हाँ,
वो उसी को लॉकेट मिलता है पहनने के लिए जो हवन किट लेता है, अलग से लॉकेट नहीं, वो लॉकेट ही उसमें कहते हैं ये पहनो। और सब जितने घर में सदस्य है ना, सब किट लो और सब उसमें से वो लॉकेट निकाल के शुद्ध करके वो पहनो।
मैंने तो कभी नहीं पहना वो लॉकेट, इन दोनों को तो
उसमें लॉकेट भी होता है भैया वो।
ये
पहना दिया था मैंने।
मैंने तो पहना था।
दुनिया का सबसे नंगा धाम है, ऐसा नंगा धाम दुनिया ने कहीं नहीं देखा होगा। जो छोड़ सबको पीछे रहा है, बालाजी को भी, manu bhaiya ji को भी, दुनिया के सारे धाम जिसने पीछे छोड़ दिए।
बालाजी पे तो वो कहता है बालाजी पे तो कुछ है ही नहीं, बालाजी तो खाली है, बालाजी वाले मेरे पास से इलाज करवाते हैं।
बालाजी वाले, वो जिस औरत की बात करता है वो आज तक ठीक नहीं हुई है।
हाँ
उस साले कमीने को ये कह दो कोई जाके, आगे जिसको ये कह रहा था वो ल, वो भाई की लड़की नहीं है, वो बालाजी गांव की भांजी है।
हाँ, वो उसके कोई भाई की लड़की है क्या है, ये उसके भाई की लड़की है बता रहा था।
उसके मामाओं की वहां पर एक छोटी सी वो है, क्या बोलते हैं उसको, नहीं कुटिया नहीं, वो अरे धर्मशाला है। वो लड़की ललिता नाम की है, यहाँ से गई थी वो उसके पास, आज तक वो ठीक नहीं हुई है। क्यों? क्योंकि जिसके मुकद्दर में ठीक होना नहीं है वो manu bhaiya के पास से चला जाता है। ऐसे दस से बारह लोग थे, वो भी थी उसके पास आगे ना, लेकिन उसने वीडियो नहीं बनवाई। उसने ये कह दिया मैं उन्हीं के खानदान से हूँ। ये तब से ये कह रहा है मैंने बालाजी वाले की पत, वो ठीक किया, वो ठीक किया।
नहीं उस दिन हम बैठ नहीं भैया जी, तो वो दो घंटे लगाए उसने उसके ऊपर, और हम उस दिन वहीं बैठे थे अमावस वाली रात को, हम वहीं थे उस दिन।
अरे साले लुच्चे लफंगे,
दो दो घंटे खा गया वो उसके हमारे सबके जैसे ये हुआ ना भाई, वो क्या करते हैं दो घंटे अपनी वो बनाने के लिए ना एक बंदे को भाई भाई कभी उसमें से दूसरा डालेगा कभी निकालेगा।
उसके ऊपर दो घंटे लगाए थे, आज तक ठीक नहीं हुई वो इमेज बनाने के लिए।
हम बोलेंगे यार क्यों फंड कर रहा, जाने देना, जो काम हो रहा वो करके दिखा, तब तो हम माने।
भाई काम हो रहा है। जब ऐसे तो क्या है, ऐसे तो कोई भी कुछ भी कहता रहे, उससे क्या फर्क पड़ता है। बंदे को आराम से, जब बंदे को आराम आएगा जब भी तो कहेगा ना भाई बंदा ठीक है।
आराम आएगा कहाँ से जब कुछ करेगा ही नहीं तो आराम कहाँ से आएगा?
मैंने तो उनको बोल,
आराम तो आज तक कोई ठीक ही नहीं हुआ है, आरामी से बस बोलता है।
मैं तो
ये बता दो, manu bhaiya के पास से बारह आदमी गए थे, किसने जाके दोबारा ये कहा कि भाई तूने मुझे ठीक कर दिया और मुझे इतने आराम लग गए? किसी ने भी, एक ने भी, चीची बच्चे ने भी।
भैया जी हम तो हम हम जितनी बार मिले हैं ना उनसे, जितनी बार क्या था मेरे, मैं तो हमेशा बोल देता था माँ बाबा यार ठीक तो है नहीं, तू बेकार की बात कर ले या मत कर ले, ठीक नहीं है। लेकिन वो कहता है अगर असर धीरे धीरे खत्म करेंगे, अगर सारा एक बार निकल गया ना तो दिक्कत आ जाएगी। मैं बोलता था बात जितनी आवे आने दे, मरेगी ठाका फूक देंगे बस, इससे ज्यादा हमारे पास कुछ नहीं है।
बहन जी लोगों को क्या कहेगी जो दो हजार करोड़ रुपया उस कम अजगर के मुंह में दिया है कमीने के में,
मैं ये कहूंगी कि वो सारे बेवकूफ हैं, उसके पास ना जाए, कुछ नहीं रखा है उसके पास।
और ऐसी बेवकूफ तू भी तो बनी है जब उसको बता रही है तो।
<laughs> पता नहीं था ना मेरे को ये ऐसा है, तो ये उसके बारे।
अरे हम तो वहीं का एक बंदा था, उसने बताया था हमारे को, है, उसकी बेचारे की घरवाली भी मर गई है, वो कह रहा था कि इलाज कर देगा इलाज कर देगा।
हम्म
बाद में उसने मेरे हमको बताया, फिर मैंने इनको बताया भी नहीं कि भाई उसकी तो घरवाली मरी भी ली बेचारे की, जिसको जिसके कह रहा था मैं ठीक कर दूंगा, वो मर भी गई बेचारी।
चीज वो हर चीज की हाँ भरेगा, क्योंकि उसको हर आदमी की जेब से पचास हजार रुपये चाहिए, चालीस हजार रुपये चाहिए।
हाँ, उसने हवन भी करे सब कुछ करे।
अब उसको चाहे उसकी बीमारी है कि नहीं है, किसी ने अपनी पत्नी का वशीकरण कराना है वो कर देगा, वो कहेगा हाँ करा लो, चाहे उसकी पत्नी भाग जाओ। एक की पत्नी भाग गई, सब कुछ टाइम टू टाइम के नाम से वो जो है ना, वो अपनी एक माई है उसके उस पर वो देता है।
हाँ वो माई वो
वो पहले चार दिन यहाँ रिसर्च करके गई, जब जाके उन्होंने वहां हवन क्रिया चालू की। आगे ना उसने अपना रिसर्चर भेजा था माही नाम का, वो चार दिन शनि धाम में खा के गई थी छावला, कमी नहीं आगे ना, चार दिन खा के गई थी छावला में बैठ के, चार दिन भूखी नंगे घर की है, क्या कहते हैं, वहां पहुंच गई, चार दिन खा के गई शनि धाम का।
हाँ माई है वहां पे।
और क्या कहते हैं उसको जाके ये बताया कि manu bhaiya ऐसे ऐसे इलाज करते हैं, तब जाके उन्होंने हवन करना शुरू किया। पहले तो ये महिलाओं को कपड़े सहित नहलाता था तालाब में और त्रिशूल पकड़वाता था, अब वो भूल गया, इसको सब्ज बाग दिख गए, इसने मोटा पैसा, क्योंकि लुटेरा तो था ही पहले से, क्योंकि राजनीति में था, मोटा पैसा खाना चालू कर दिया और लोगों को बर्बाद कर दिया इसने, बर्बाद। इस महामंदी के दौर में चालीस चालीस पचास, मुझे समझ में नहीं आता लोग कैसे दे आते हैं, ठीक नहीं होते और जाके साले का घर भराते हैं। दो हजार करोड़ से ऊपर की लूट है बाबूजी, डेढ़ सौ करोड़ तो मुंह दिखाई दे चुके हैं लोग उसको।
बिल्कुल।
हमने तो उनके व्हाट्सएप पे भी डाला था भाई हम आप लोगों को बेवकूफ क्यों बना रहे हो हैं, और ये इसका प्रूफ रहा कि हमने उनको बहुत बार डाला व्हाट्सएप पे, भाई तुम लोगों को बेवकूफ क्यों बना रहा है, इनका इलाज क्यों नहीं करता।
नहीं, वो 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 मैसेज डिलीट कर देते हैं। पहली बात तो वो मैसेज ही नहीं पढ़ते ही नहीं, नहीं उसके नीचे करते ही नहीं है वो।
नहीं वो पढ़ते ही नहीं है। ये देखो हम करौली
अच्छा, आपने उसी के नंबर पे व्हाट्सअप किया था,
हाँ, उस दोनों के पे, उसके वाले पे, खुद के वाले पे भी और दूसरे वाले पे भी मैंने उनको लिख के डाला था, भाई तुम लोगों को बेवकूफ क्यों बना रहा है, अगर लोगों को इतना बेवकूफ मत बना, ऊपर वाले को जाके तूने भी जवाब देना है।
उसने कोई जवाब नहीं देना। जैसा गुंडा उसका गुरु था ऐसा गुंडा वो है, गुंडे के गुंडा हुआ।
नहीं, उनका कोई उनका उनका कोई जवाब नहीं आया।
क्यों जी? क्यों माता जी? भाई गुंडे का गुंडा हुआ।
ये देखो, ये देखो, उनको मैंने लिख के डाला, ये देखो।
अरे ये गु, अरे ये गुंडे, अच्छा ये देखो इसी का नंबर है क्या?
हाँ उसी का ही है। मैं
धुंधला क्यों आ रहा है इसमें?
मैंने उनको खूब लिख के डाला, फिर डाला, मैं बेवकूफ क्यों बना रहा लोगों को।
अब आ गया, अब आगे दिखाना।
हाँ देख लो, दूसरे नंबर पर भी डाल रखा है। हम तो जो बोलना तो बोलते हैं मुंह पे ही, हमें कोई वो नहीं है भाई इस बात का कि नहीं नहीं क्या करेगा जब कुछ करे, जब करता तो फिर वही बात है, जब मैं कुछ ठीक नहीं कर सकता तो मैं डाल कैसे सकता हूँ।
नहीं करेगा क्या दूसरे से, जब निकलता नहीं घुसाएगा कहां से, कर ही नहीं पाएगा।
बस हमें तो ये चीज का पता है, जब हम आप मेरे को ठीक नहीं कर पाओगे तो आप मेरा बुरा भी क्या कर लोगे, कुछ भी नहीं।
नहीं बुरा कर, कहां करेगा कहां से?
हाँ जब भी तो कह रहा हूँ, फिर फिर क्यों फिर हाँ तो फिर क्यों डरे।
ऐसे कि साले की ना बद्दुआ लगे ना दुआ लगे, लोगों को डराता फिरता है खाम खा में, और ऐसे सब्जबाग दिखाए जाते हैं वहां जाने के बाद। manu bhaiya से पंगा इसको महंगा पड़ा पहली बार जिंदगी में, ठीक है कि नहीं बताओ? मैंने तो भेद खोल दिया साले की। इसकी दादी का चक्कर था किसी मुसलमान से, दादा का नाम रहा, पहले तो बच्चे हुए चार, फिर मुसलमान के साथ उसके साथ भागी गई, फिर वहां जाके बच्चे हुए छह, टोटल मिला के बच्चे हुए दस। आ गए ना समझ में?
ये देखो भैया, इस पे भी डाला,
आधे मुसलमान हो गए, आधे हिंदू बन गए।
ये देखो दूसरे पे भी डाल रखा खूब हमने तो, ये दोनों नंबर पे खूब डाल रखा है हमने तो, जो ना लिखना था ना वो भी लिख के डाल रखा है।
ठीक है, अब क्या करे, बेशर्म को कभी शर्म आएगी कभी जिंदगी में? अब दादी की जरूरत भी क्या है, एक बात बताओ। अब तो पता चल गया भेद में यही मुसलमान है।
दिलाई तो है नहीं,
हाँ, रोज दिलाता साला, दिलाई है नहीं आज तक।
नहीं ये भी रोज दिलाता।
नहीं फिर माता जी एक बात बताओ, जब एक बात बताओ, चक्कर तो पहले से ही था, तो उसमें कौन सा खून नहीं मिला हुआ?
ये ये डाल रखा था मैंने, डाला था इनको, तुम्हारे पास समस्या का समाधान नहीं है तो मना कर दो, क्यों बेकार में लोगों को मूर्ख बना रहे हो, क्यों लोगों को मूर्ख बना रहे हो।
अच्छा ये ब्लड लाइन क्यों तोड़ता है, डी एन ए क्यों तोड़ता है लोगों का? साले का इसका टूटा हुआ तभी तो तोड़ता है।
अगर समस्या का समाधान है तो समाधान करो, नहीं तो लोगों को क्यों मूर्ख बना रहे हो आप।
सही बात है। नहीं ये डी एन ए क्यों बदलता है? इसका डी एन ए बदला हुआ है तभी तो बदलता है लोगों का डी एन ए।
हम डरते थोड़े हैं, हम डरते नहीं बिल्कुल।
एक लड़का नेपाल से आया, ठीक करके भेजा सारी दुनिया के सामने। बहन जी को आराम है, जो करौली से आया उसको आराम है। जितने दूर से भी तीन रुपए की क्रिया करा ली ना, बेचारा यहाँ नहीं आ पा रहा, उसको भी आराम पड़ गया।
भैया
अरे कितने नारायण पांडे गए यहाँ से ठीक हो गया, हमें पता है ना।
भैया ठीक करो इनको।
उसके धाम से एक आदमी ठीक नहीं हो सकता लुच्चे के। हाँ एक काम हो सकता है, किसी को दो तीन साल से वो क्या कहते हैं प्रेत हो ना, और वो जय बाबा की जय बाबा की कर ले, उसको ठीक आराम पड़ जाएगा। बाकी सब ऐसे के ऐसे लुच्चे ने जिसको चलाया खड़ा करके, अब ये चल निकला, ये भाग निकला, ये दौड़ निकला, और बीमार बीमार हो गए, घर आके मर गए बहुत सारे। तो बहुत लोग मरे हैं इसके यहाँ जाने से, बहुत लोग, बहुत लोग, मानव हानि बहुत होती है इसके यहाँ जाने से। इसका गुरु तांत्रिक था और वो
ना उसके गांव में जो वो जाने नहीं देते।
गांव में जाने नहीं देते, इसलिए गांव वाले पोल खोलते हैं जी। गांव वाले उल्टा बोलते हैं, मेरे गांव में जाओ ना, मैं कह रहा हूँ मेरे गांव में जाओ, मेरे गांव के बताएंगे हाँ भाई यहाँ खेलता था, यहाँ पढ़ता था, यहाँ लिखता था, ऐसा बच्चा था, ऐसा करता था।
जब हम पहली माउस पे गए,
क्यों जी? ये भी बताएंगे किसी का दिल नहीं दुखाया, किसी का एक पैसा नहीं रखा, किसी को छेड़ा नहीं, कोई बदमाशी नहीं की, कोई केस नहीं आज तक इसके नाम।
जब हम
इसके खिलाफ तीन तो एन एस ए लगी हुई है, तीन एन एस ए।
जब हम पहली बार गए थे,
मतलब मैं तो ये कह रहा हूँ साले पे सोलह सत्रह केस दर्ज कर दो तो इस पे टाटा लग जाएगी, कमीने पे टाटा लग जाएगी।
जब हम पहली बार गए थे तो
इतना बड़ा बदमाश है ये देश का। इसको कानपुर के किसी बड़े गुंडे से कम मत मानना। इस टाइम पूरे कानपुर में दो हजार करोड़ की लूट है, आध्यात्मिक आध्यात्मिक लूट, बिना किसी पर्ची के।
नहीं है ही बदमाश,
साले ने कोई संस्था नहीं खोली और कहता है मैं दान नहीं लेता। एक एक करोड़ रुपए की टीन बनवा ली लोगों से और कहता है मैं दान नहीं लेता। इस जैसा हरामी दुनिया में दूसरा हो तो मेरे को बता देना।
और इससे ज्यादा क्या लेगा, इससे ज्यादा और क्या लेगा? पाँच सौ तीन दो सौ रुपए की चीज को पैंतीस सौ रुपए में बेच रहा है, और पांच रुपए की ईंट पाँच सौ की बेच रहा है।
सात रुपए की ईंट पांच सौ की ना बेच रहा है।
ये तो आई है।
हम ये नहीं कहते किससे खतरनाक है किससे खतरनाक नहीं है, पर ये ही कानपुर का सबसे बड़ा गुंडा है, इससे बड़ा कोई गुंडा नहीं है। ठीक है, जिसने दो हजार करोड़ की आध्यात्मिक लूट कर ली भगवान के नाम पे, ठीक है ना। तो जो भगवान के नाम पे गुंडा ही कर गया उससे बड़ा गुंडा मैं नहीं मानूंगा किसी को भी। फिर
नहीं भैया ना, उसके यहाँ एक बात है, वो डायरेक्ट नहीं मिलता, एक बात और है।
और सुनो, ये बात तो किसी को पता ही नहीं है, ये बात भी हमें ही पता है। विकास दुबे ने भगवान का शायद कोई ऐसा नेक काम भी कर रखा था कि वो भगवान के दूतों में शामिल हो गया, किसी को ये बात भी नहीं पता। तो उसने पीछे से कितने नेक कार्य किए होंगे। आदमी मर रहा है, उसने बदमाशी की, ठीक है, उसने दस बीस को मारा भी होगा, ठीक है, लेकिन पीछे से उतने कितने कितने पुण्य किए हैं ये कोई नहीं जानता। किसी का स्वभाव देख के कोई ग्रहण नहीं कर सकता। कोई आदमी हमें लगता है कि वह दुनिया में सबसे बड़ा बदमाश है, लेकिन उसने अंदर ही अंदर कितने नेकी के कार्य किए हैं ये किसी को पता ही नहीं होता है। पता होता है कितनी कन्याओं का कन्यादान किया हो, कितने गरीब लोगों का घर उबारा हो, किसको पता है। उनके लिए तो वो जेम्स बॉन्ड से कम नहीं है, क्या बोलते हैं,
वो तो है।
सही बात।
आगे ना समझ में। तो भैया चेहरा देख के कौन लगाएगा, ठीक है, हाँ ना। लेकिन इसके तो सारे करतब ही काले हैं, इसका तो सब कुछ ही काला है, इसका तो मुखमुंडा भी काला है।
वो बात भैया वहाँ हर आदमी दुखी जाता है और वो बाउंसर खड़े कर रखे हैं उसने बराबर में है, तो वो मिलने नहीं देते।
हाँ, बाउंसर खड़े कर रखे ना।
मैं एक दिन मैं मिलने लगा कि कह रहे भाई नहीं जा सकते। मैं बोला क्यों नहीं जा सकते, जाऊंगा, जा तू रोक, मैं तो अनाड़ी तो हूँ ही। फिर मैं बोला, वो बोला आने दो आने दो कोई बात नहीं। मैं बोला बाबा ठीक तो या हुई नहीं, क्यों बेकार का वो करवा रहा है, हैं? मैं तो इसने ठीक कर दे, जो मर्जी ले ले।
हाँ हाँ, बोला चालीस तो दे दिए और जो तू मांगेगा वो भी दे।
मैंने उनको ये बात बोली थी, मैंने इसको ठीक कर दे और जो बोलेगा मैं मैं दे दूंगा, मैंने कोई दिक्कत नहीं है।
ये ही आदमी दुखी आदमी क्या नहीं करता।
भगवान में धागा बांधने को और दे देता धागे बांधो कमर में, वो सफेद सफेद धागे देते बांधने के लिए,
हाँ
वो धागे इसलिए देते हैं, उनमें उन धागों में उनके गुरु के प्रेत बन जाते हैं, वो सब पे प्रेत छोड़ देते हैं अपने, बधे रहो सालो।
सब धागे बांध
बस वही है भैया, हर आदमी ना दुखी दुखी आदमी ना सारी चीज करता है, लेकिन वो लोगों के साथ मजाक करता है,
खिलवाड़ है, केवल आस्था के साथ खिलवाड़ है। दो हजार करोड़ की दुनिया की सबसे बड़ी लूट है।
और कुछ भी नहीं है। मैंने उनको बार बार लिखा, मैं लोगों के साथ मजाक मत कर, किसी की हाय लगेगी, गरीब आदमी कहाँ से लाता है,
किसी बात का जवाब नहीं, सारे के सारे वीडियो की। हाँ जी,
भाई साहब मैं एक बात कहूंगा, आप दुखी होके वहां से आए हैं, मेरे से हाथ मिलाइए और दो चार और इकट्ठे करते हैं और कोर्ट में खड़े हो जाते हैं ऐसे को लेकर।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छे अच्छे बाबा और संत बंद हुए हैं, अच्छे अच्छों के आश्रम बंद हुए हैं, ये क्यों नहीं बंद होगा?
कोई प्रूफ तो है नहीं।
आप गए, आपने तीन क्रिया कराई, वो बात मैं मान गया, लेकिन एक पर्ची है आपके पास, एक पर्ची है,
हाँ मैं नहीं गया, मैं नहीं है, कुछ नहीं है,
तो नहीं है भैया, पर्ची नहीं देता ना, पर्ची।
पर्ची नहीं देता ना, उसने अपना बचाव किया हुआ है, उस गुंडे ने अपना बचाव किया हुआ है।
वहां लूट चल रही है, वो सबको धोखा दे रहा है,
वो आपको ये कह देगा आप आए नहीं तो क्या करोगे,
वो कह कैसे देगा, नुकसान खाए ना।
कह देगा ना, फिर भी आप नहीं आए मेरे पास, पर्ची दिखाओ।
उस केस उस केस में अगर हम कोर्ट में खड़े होंगे तो सरकार के पास बहुत है, पेशेंट बन के लोग जाएंगे ना वहां पर, उनको जब पर्चियां नहीं मिलेंगी अपने आप बंद हो जाएगा।
अरे नहीं, अरे वो तब तक पर्ची बांटने लग जाएगा, आपको पता नहीं है, वो दुनिया का सबसे जालिम आदमी है, दुनिया का सबसे।
लेकिन फायदा तो किसी को नहीं होगा पचास हजार खर्च के, तो बस फिर वो पचास हजार का हिसाब कैसे देगा, कोर्ट से सजा अपने आप पाएगा।
फायदा किसी को नहीं हो रहा, ये बात तो आप बताओगे, ये बात तो आप बताओगे ना, manu bhaiya के पास आप आए हो, ये बात तो आप बताओगे कि वहां से किसी को कोई फायदा ही नहीं होता।
हाँ तो यही तो मैं भाई साहब से कह रहा हूं, मेरे साथ आइए दस बीस लोग, हम खड़े होते हैं कोर्ट में, हम खड़े होते हैं कोर्ट
बात तो ठीक है,
वही बात है भैया, ना कोई पर्ची है ना कोई वो
में, पचास हजार का तो हिसाब देगा ना हमारी कमाई
कोर्ट प्रूफ
है, ना किसी पर
का,
मांगती है, प्रूफ कोई है नहीं।
टाइम है।
प्रूफ।
हमारी कमाई के पचास,
और भैया
अरे बाबूजी वो कह देगा ये तो बनाए हुए हैं manu bhaiya के,
हाँ manu bhaiya के
हाँ हाँ।
आए नहीं समझ में, आपको पता नहीं, आपके पास एक रुपए की पर्ची तक नहीं है।
बढ़ा दिए, पर्ची तो है नहीं का।
हाँ भाई देखो, मेरे मान लिया मैं पर्ची दे रहा हूँ, मेरे को कोई बोलेगा, पहली बात तो उस पर पर्ची पे लिखा हुआ स्वैच्छिक दान है, दूसरी बात मैं उसको वापस कर देता हूँ।
मेरे मेरे पास पर्ची नहीं, मेरे पास भैया मेरे मेरे पास कोई पर्ची नहीं है, मैं अपने भाई को पैसे देके भेजूंगा ना, ये नाश्ता हुआ जाएगा वहां पर, और जब पर्ची नहीं कटेगी इसलिए और पैसा जमा होगा, उन नोटों पे निशान लगे हुए होंगे।
अरे भैया अरे वहां नोट की
वो नोट एक रात में कहाँ चले जाते हैं आपको नहीं पता, ढूंढेगा कौन उसके नोट।
वो तो
दुनिया भर के नोट है उसके
वो दुनिया का बड़ा बदमाश है भाई, सौ एकड़ की भूमि ले रहा है वो, सौ एकड़ की भूमि में कहीं भी गाड़ देगा तो संदूक भर के।
जब सब जब पकड़ा जाता है, अच्छे अच्छे संत बंद हो रहे हैं।
बहुत। अरे नहीं
अरे ये फिल्में इसलिए दिखाई जाती हैं लोगों की, आपको पता नहीं है। अब एक फिल्म देखी थी मैंने, उसमें बदमाश क्या करता था बताता हूं मैं आपको।
व्यापार में कुछ नहीं हो सकता।
वो क्या करता था, हर मशान शमशान में मुस्लिमों की, और वो क्या कहते हैं, वो गाड़ के रखता था, धन की पोटली गाड़ देता था। अपनी पत्नी को बता बता गया कि वो निशान दे गया सारी शमशानों के। हाँ, हर एक में जाती थी, नोट निकालती थी और वहां से लेती थी। आगे ना समझ में? अरे दुनिया बहुत तेज है भाई, बाबूजी आपके हिसाब से नहीं चल रही है दुनिया।
manu bhaiya चल तो गई, पर किसी भी चीज के भांडा एक ऐसे दो चार संत ही
हाँ, और इस दुनिया में सुनो मेरी बात, इस दुनिया में वो मोटा और वो मोटा गेंडा, हमने तो क्रांति ला दी ना दुनिया में, वो मोटा गेंडा जो है इस दुनिया का सबसे खतरनाक जीव है।
मान लिया खतरनाक हो, लेकिन
हाँ, खतरनाक जीव है, खतरनाक ही नहीं है
बुरे का अंत तो वो करता है ऊपर वाला, बुरे का अंत वो करता है। और मेरे जैसे दो चार संकी मिल जाए तो हो सकता है कि वो दो चार ही उसको ले डूबे।
वो। अरे सुनो, वो पैदाइश से ही ऐसा कीड़ा है जो खाता भी है मिटा भी देता है।
उसकी दुकानदारी जो धोखे की चला रहा है वो बंद कर
आगे ना, तीन बार एन एस ए लगी है तब सरकार कुछ नहीं कर पाई। अरे बिक जाते हैं लोग भाई, नीचे से लेके ऊपर तक।
ऊपर तक एक बार वो इतने कमा रहा हुआ किसी को भी मोल भाव कर ले
आज तक आपको यही नहीं पता है क्या होता है क्या नहीं होता है, नीचे से लेके ऊपर तक मिनिस्ट्री तक बिक जाती है भाई।
भैया जी, वो इतने कमा रहा, किसी का भी मोल भाव कर ले, क्या दिक्कत है।
किसी का भी मोल भाव कर लेगा वो, किसी का भी, उसके हाथ में पावर ही तो है।
और बहुत कमाई।
लेकिन कई बार पावर धरी की धरी रह जाती है, अभिमान धरा का धरा रह जाता है।
एक बार मान लो
जिस दिन एक सच्चा आदमी मिल जाएगा, जिस दिन एक सच्चा आदमी मिल जाएगा और वो एस एच ओ भी होगा ना वहां का, वो उसका कलेश काट देगा, क्योंकि वो देख लेगा कि जनता लुट चुकी है, जनता का हृदय टूट चुका है और जनता को इसने खोखला कर दिया तो सारे निकलवा लेगा।
मान लो पांच हजार बंदे चले गए,
एक आदमी को अभिमान हो गया, एक दिन उसने अपनी
manu bhaiya, हम जैसे चार लोगों को वो शनिदेव ही
ऑटोबायोग्राफी, शनिदेव तो छोड़ेंगे नहीं उसको, अभी कुछ ही महीने रह रहे हैं, ज्यादा नहीं रह रहे, अभी कम समय रह रहे हैं। ऑटोग्राफी वो लिखता है, ऑटोबायोग्राफी, और फिर वो लिखता है कि पीतमपुरा में एक ऐसा एस एच ओ आया कि उसने जो मेरी जान पहचान थी किससे, बड़े बड़े नेताओं से, वो खत्म कर दी और क्या कहते हैं मुझे जेल में डाल दिया, खत्म, कोई कुछ कर ही नहीं पाया। और वो एस एच ओ ऐसा था, आखिरकार उसने उसके हाथ पैर जोड़े, तू सच्चा ईमानदार आदमी है, ठीक है, मैंने सारे अपराध किए थे, ठीक है ना, लेकिन मैं क्या सोचता था कि सत्ता मेरे हाथ में है, ठीक है, जब देश का प्रधानमंत्री मेरे से मिल रहा है खुश होके और मेरी तारीफ कर रहा है, प्रेज कर रहा है, तो मुझे लगा सत्ता मेरे हाथ में है। जब क्या कहते हैं मैंने राजनीतिक पार्टियों को खूब चुनाव के लिए पैसा दिया तो मुझे लगा कि सत्ता मेरे हाथ में है, लेकिन कोई कुछ नहीं कर पाया एक सच्चे ईमानदार आदमी के आगे।
महीने में बीस महीने में बीस करोड़ बने अगर पांच सौ आदमी पांच हजार आदमी
इसी तरह manu bhaiya के अलावा इस गुंडे की सत्ता किसी ने नहीं उखाड़ी है, ये भी आप सबको पता है, ठीक है। हमने जोर लगा दिया साले को उखाड़ने में और लोगों को उसकी हैसियत, औकात और उसकी तजवीज और क्या करता है वो ये भी बता दिया। उसका काम क्या है, आदमी की केवल मानसिकता का फायदा उठाना, ठीक है ना। तो मैं कोई ऐसा प्रेत है जो आपको क्या कहते हैं वो आत्महत्या करने में हर बार वो पत्ती बदलता जाता है, किसी की पकड़ में नहीं आ रहा है कमीना, किसी को ये सोच नहीं है ये पत्ती बदल रहा है क्यों बदल रहा है, किसी को ये समझ में नहीं आ रहा है, ये कभी जाप नहीं करता गुंडा मुंह से, और क्या कहते हैं बिना जाप के कैसे प्रेत को काट देता है। कोई पावर नहीं होती, आठ साल के रमे हुए प्रेत को बिना नाम सुनाए आप काट दो दुनिया में, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, और चाहे इसके जैसे इसके गुरु जैसे इसके गुरु जैसे कीड़ों को मैं घुटनों से पैर के उसके अपने तलुओं के नीचे रखता हूं, जमीन में गाड़ दूं सालों को, सारी सत्ता मिटा दूं, लेकिन ताकत से मैंने उनकी सत्ता मिटा दी है, उनके पास कोई सिद्धि नहीं छोड़ी है। लेकिन ये बात क्या कहते हैं, अब क्या करेगा, अब तो क्या कहते हैं चाले चलेगा नए नए पैसे कमाने की। उसने दो हजार करोड़ की लूट कर ली, जहां एक दो हजार करोड़ की लूट और की, आप देख लेना आश्रम बंद करके कुछ और करेगा।
काम। आप देख लेना, मेरा लिखा हुआ है, ये आश्रम छोड़ के कुछ और काम करेगा, और जब शनिदेव की अभी मार पड़ेगी तो आप देख लेना क्या करेगा ये, क्या नहीं करेगा। आ गया ना, ये विधर्मी है, ये कुकर्मी है, ये फौरन काम बदल के दूसरी सत्ता में आ जाएगा। आपको पता नहीं है पैसे कमाने के लिए इसको पैसे का चस्का लग चुका है, लक्ष्मी इसके दिलो दिमाग पे छा चुकी है, लेकिन ये नहीं पता इसको कि बर्बाद भी वही करती है, ठीक है ना। और इसका अभिमान तोड़ देगी वो। इसके पास बड़े बड़े बाउंसर खड़े होंगे और लेकिन इसके हाथ पैर सारे के सारे उठा के पटकेगा वो। जिस दिन पटकेगा ऐसे उठा के पटकता है कि दोनों कूलियां एक साथ नष्ट हो जाएंगी। ये मैं बता रहा हूं, दोनों कूले एक साथ नष्ट हो जाएंगे, और जो जो खा खा पदड़ा रहा है ये पदोरिया, उसी दिन नष्ट हो जाएगा इसका। हाँ, इसको कुत्ता है, खून लग गया मुंह। कुत्ता यार वफादार होता है, कुत्ते का नाम मत लिया करो, बेशक सुअर कह दिया करो। हाँ, भले ही कमी ना बोल दिया कर। जय शनिदेव सबको।